दोस्तो आपने अभी यह जो कन्वर्सेशन सुना यह हमारा और हमारा एक पेसेंट का है जिनको पिछले दो साल से सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम थी और आज इस वीडियो में यह बताऊंगा कि कैसे इनका सेक्स प्रॉब्लम हम लोगों ने सॉल्ब किया जो कि सिर्फ दो मेह हम लोगों ने इनको ऐसी कौन-कौन सी मेडिसिन खिलाई जिससे की इनका प्रॉब्लम एकदम जड़ से समाप्त हो गया तो आज इस वीडियो में हम लोग यह जानने वाले है तो मैं डॉक्टर सुप्रियो अत्ता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत ह है मेरा इस यूटूब चैनल होमियो केर्ट टिप्स पे तो दोस्तों यह जो पेसेंट है यह हमारे पास आये थे लास्ट यह डिसमबर में ऑनलाइन कंसल्टेशन के लिए इनको भी वही कॉमन प्रॉब्लम्स थी जो की सेक्सवल प्रॉब्लम्स की अंतरगत देखी जाती है लाइक एरेक्टाइल डिसफंक्शन, प्रिमैच्चोर इजेकूलेशन, लैक ओब लिबिडो तो यही सब प्रॉब्लम्स यह पेसेंट भी फेस कर रहा था और मेरे पास आने से पहले इनका बहुत जगा से इलाज भी चला उनमें से दो बड़े यूटूब के सो कॉल्ड होम उस पर अगर कोई एक भी होमोपयात ने गौर फरमाया होता तो यह जो पेसेंट है यह कपका ठीक हो गया होता और इनको मेरे पास आने की नौबत ही नहीं आती दोस्तों यह जो पेसेंट है इनको आज से तीन साल पहले टिबर्कलोसिस याने टीबी हुआ था और टीबी होन इनको स्टैमरिंग यानि हकलाने का प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो गया जो कि यह पहले नहीं हकलाया करता था तो सेक्स प्रॉब्लम और स्टैमरिंग यह दोनों ही स्टार्ट हुआ टीबी होने का बात से पहले इनको नहीं थी और जब मैं इस पेसेंट का केस्टिकिंग कर इस बात को इन्होंने कम से कम 10 बार दोराया, किसर में इससे पहले बिल्कुल भी ठीक था, मुझे कोई भी सारादिक प्रॉबलेम नहीं थी, लिकिन जब से मुझे तीबी हुआ है, उसके बात से ही ये सारी प्रॉबलेम्स जबलब हुआ है, और इसी बात से मुझे इस पैसे का problem का जो जड़ था जो root cause था वो मुझे दिख गया था और वो जड़ है side effect of anti-tubercular medication यानि जब इनको TB हुआ था और TB के लिए जब इनको anti-tubercular medicines दी गई थी उसी English medicine का ये side effect है तो अगर आज मेरा ये video कोई homeopath देख रहा है तो हमेशा एक चीज को याद रखे when you ever come across patient who have suffered from bad effects of anti-tubercular medication so please in such cases do remember a drug name which is known as steptomycin steptomycin है जो medicine है ये TB patient में ही दी जाती है बट जब आपको कोई ऐसा patient मिले कि English tubercular medication के बाद अगर कोई side effect चालू होता है patient में और वो side effect कुछ भी हो top to bottom कुछ भी हो सकता है इस case में मैंने sexual problem और speech problem के लिए steptomycin के इस्तमाल किया है लेकिन आपका patient को अगर कोई और problem है from top to bottom कुछ भी problem हो सकता है तो फिर आप आँख बंद करके steptomycin के बारे में सोचिएगा लेकिन ailment after bad effects of anti-tubercular medicine ही होनी चाहिए तभी steptomycin काम करेगी otherwise नहीं और इस patient को मैंने steptomycin 200 और 1M का एक single dose ही दिया है अब तक और आज तकरीबन दो मैंना हो चुका है इनका treatment हमारे पास चलते हुए और इनका problem कम से कम 90% सॉल्व हो चुका है पिछले दो साल से वह यहां वहां के medicines खा रहे थे लेकिन इनको कोई भी फरक नहीं पड़ा था लेकिन हमारे पास सिर्फ दो ही मैना treatment इनका चला और इनका problem कम से कम 80-90% सॉल्व हो गया और इसी के साथ इनका जो stammering problem थी जो हगलाने का problem थी वह भी कम से कम 60-70% सॉल्व हो गया मैं फिर से चाहूंगा कि आप लोग कि स्पेसरेंट का feedback एक बार पूरा सुनें अब जो जो आपका जो चल रहा था दवाई वागे रहा वह तो चल रहा था डिसंबर से तो बहुत ही अच्छा उसका feedback है मेरे तरफ से अभी अभी काफी improvement मेरे को इसमें दिख रहा है पहले जैसे कि पहले जैसे कि काफी दिक्कत था काफी यह सब मामला में मैंने आपको सबीस कुछ शेयर किया है हाँ अभी जो है अभी जो डॉक्टर साब अभी क्या हो रहा है अभी अभी फिजिकल इंटेमिसी के डिजायर बढ़ रहा है इरेक्शन रहा है देर तर बहुत सर पॉजिटिव सीज हो रहा है अब पहले जैसा नहीं रहा पाम काउंट भी बढ़ रहा है कफी अच्छा है पहले जैसा दिक्कत नहीं है कफी और इस मेहना मैंने इस पेशन को स्टेप्टोमाइसें 10 M का एक सिंगल डोस अभी तक दे दिया है तो इस वीडियो में आपने ये देखा कि कैसे एक सठीक होमोपाथिक ट्रीटमेंट की मदद से सिर्फ दो ही महिनों में इंपोर्टेंसी, रेक्टाल डिसफंक्शन, प्रिमाचुर इजेकुलेशन, लैक ओब लिबिडो, सिमन की क्वालिटी सभी में इंप्रूम्मेंट लाया गया है जबकि किताब में कहीं पर भी स्टेप्टोमाइसें के बार सेंट आता है तो हमें नई तरीके से फिर से स्टार्ट करना पड़ता है उसके लिए तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ही पेंट करता हूँ, so thank you very much and have a good day